हेलो एवरीवन, जैसे कि आपको अपनी स्क्रीन पे एक क्वेश्चन दिख रहा है, हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए उससे पहले हम इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में हमारे पास क्या दिया गया है, टू प्लस फिफ्टी एट जो कि हमारे पास इक्वल दिया गया है सिक्सटी के। नेक्स्ट एट प्लस ट्वेंटी टू जो कि हमारे पास इक्वल दिया गया है नाइन्टी के। नेक्स्ट टू प्लस फोर्टी टू जो कि हमारे पास इक्वल दिया गया है टू हंड्रेड ट्वेंटी नाइन के इक्वल दिया गया है। और लास्ट में हमें इस क्वेश्चन में क्या फाइंड करना है, फोर प्लस सिक्सटी सिक्स किस चीज़ के इक्वल होगा, ये हमें इस क्वेश्चन में फाइंड करना है। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैं आपको 10 सेकंड्स दे देता हूँ। अगर आप इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल देते हैं तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए आपका समय शुरू होता है अब। अगर आपने इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल दिया है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में हमारे पास क्या दिया गया है, टू प्लस फिफ्टी एट जो कि हमारे पास इक्वल होता है सिक्सटी के, और हमें यहाँ पे भी इक्वल दिया गया है सिक्सटी के इक्वल दिया गया है। उसी तरह नेक्स्ट में हमारे पास एट प्लस ट्वेंटी टू जो कि हमारे पास इक्वल होता है थर्टी के, और हमें यहाँ पे इक्वल दिया गया है नाइन्टी के इक्वल दिया गया है। नेक्स्ट टू प्लस फोर्टी टू जो कि हमारे पास इक्वल होगा फोर्टी फोर के, और हमें यहाँ पे किसके इक्वल दिया गया है टू हंड्रेड ट्वेंटी नाइन के इक्वल दिया गया है। और लास्ट में हमारे पास क्वेश्चन में फोर प्लस सिक्सटी सिक्स जो कि हमारे पास इक्वल होगा सेवेंटी के, और हमें यहीं पे बताना है कि क्वेश्चन मार्क्स की जगह हमारे पास यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा। अगर आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखोगे तो हमारे पास क्वेश्चन में क्या पैटर्न बनता है। अगर आप इस क्वेश्चन में पहले इन दोनों नंबर का सम करोगे जो कि हमारे पास इक्वल होगा सिक्सटी के, और सिक्सटी में अगर आप नंबर वन को मल्टीप्लाई करोगे जो कि हमारे पास इक्वल होगा सिक्सटी के इक्वल होगा। उसी तरह नेक्स्ट में हमारे पास अगर आप इन दोनों नंबर का सम लोगे जो कि हमारे पास इक्वल होगा थर्टी के, और थर्टी को आपको मल्टीप्लाई करना है थ्री से जो कि हमारे पास इक्वल होगा नाइन्टी के इक्वल होगा। यानी कि हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें यहाँ पे और नंबर से मल्टीप्लाई करना है। फर्स्ट नंबर को हमें करना है फर्स्ट से, और सेकंड नंबर को हमें करना है मल्टीप्लाई थ्री से। और नेक्स्ट में हमारे पास कौन सा फॉर्मूला यूज होगा, पहले हम इन दोनों नंबर का करना है सम जो कि हमारे पास इक्वल होगा 44 के, और 44 को आपको मल्टीप्लाई करना है 5 से जो कि हमारे पास इक्वल होगा किसके इक्वल होगा, हमारे पास इक्वल होगा 220 के इक्वल होगा। और हमारे पास यहाँ पे इक्वल दिया गया है 229 के इक्वल दिया गया है। यानी कि यहाँ पे हमें करना है 9 को प्लस कर देना है, 220 में प्लस कर देना है, तो हमारे पास इक्वल होगा 229 के इक्वल होगा। लास्ट में भी हमारे पास यही फॉर्मूला यूज होगा। पहले हमें इन दोनों नंबर को करना है प्लस जो कि हमारे पास इक्वल हो गए सेवेंटी के, और सेवेंटी को आपको मल्टीप्लाई करना है नेक्स्ट इवन नंबर से, जो कि हमारे पास है सेवन। तो हमारे पास यहाँ पे इक्वल होगा फोर हंड्रेड नाइन्टी के इक्वल होगा, और फोर हंड्रेड नाइन्टी में हमें प्लस करना है नाइन नंबर को प्लस करना है, जो कि हमारे पास इक्वल होगा फोर हंड्रेड नाइन्टी नाइन के इक्वल होगा। लास्ट के दो फॉर्मूले में हमारे पास यूज हुआ है। पहले हमें यहाँ पे ऑड नंबर से मल्टीप्लाई करना है और उसके बाद हमें उसमें क्या करना है, प्लस नाइन कर देना है। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को इजी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो हमारे पास लास्ट में क्या आएगा, फोर हंड्रेड नाइन्टी नाइन आएगा। अगर आपने पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं।